तो दोस्तों, ऐसे कार्डबोर्ड्स तो आपके यहाँ घर पर आते ही रहते होंगे ना। कोई भी ऑनलाइन आप सामान ऑर्डर कर रहे हैं या कुछ भी मंगाते हैं तो ऐसे डब्बे इकट्ठे होते ही रहते हैं। तो क्यों ना इन डब्बों को फेंकने की जगह बनाया जाए इनसे कुछ डिफरेंट एंड कुछ बहुत ही बढ़िया सा। तो चलिए देखते हैं बहुत क्विक और जल्दी से बनने वाला ऐसा कोई एक चीज। तो अभी तक यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं हूं नेहा और Neha's kitchen villa में आपका स्वागत है। और उसी के साथ आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज घंटी को बजाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको आइडिया अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए ये है मेरे पास कार्डबोर्ड, इसको खोल लेते हैं। जब भी आप किसी भी कार्डबोर्ड को खोलेंगे इस तरह से आपको तीन लेयर्स मिलेंगी एंड हमको इसका फ्रंट पार्ट यूज़ करना है और साइड साइड का हमारे लिए वेस्ट है तो इसको हम निकाल देंगे अभी। उससे पहले हम एक पेंसिल से कुछ भी ड्रॉ कर सकते हैं जो तीनों पार्ट्स पर इक्वली ड्रॉ हो जाए। तो यहाँ पर मैं एक ट्री को ड्रॉ कर रही हूँ, एक बड़ा सा ट्री। आप चाहें तो एक ट्री पर कुछ बर्ड्स बैठे हुए इस तरह से भी ड्रॉ कर सकते हैं या कुछ फ्लावर्स ड्रॉ कर सकते हैं या कोई पॉट में बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत से फ्लावर्स अलग-अलग इस तरह से भी ड्रॉ कर सकते हैं। या आप एक ट्री की जगह तीन पेड़ अलग-अलग ड्रॉ कर सकते हैं। तो इसकी हम बहुत सारी ब्रांचेस बना रहे हैं और इस पर कुछ पत्तियां बना देंगे और कुछ फूल बना देंगे। तो इस तरह से हमने कुछ फूल पत्तियों के साथ पूरा ड्रॉ कर लिया है। एंड अब मैंने लिया है यहाँ पर हॉट ग्लूगन। तो बस हॉट ग्लूगन को जब भी आप स्टार्ट करें तो ध्यान रखना है कि पहले आप इसको प्लग इन कर लें और उसके बाद दो तीन मिनट के बाद स्टार्ट करें तो ये बहुत ही इजीली अप्लाई होने लगती है, क्योंकि इसको गर्म होने में लगभग तीन चार मिनट का टाइम लगता है। और उसके बाद हमने इसको हॉट ग्लू गन से थोड़ा थोड़ा फिल कर देना है, यानी ब्रांचेस को, फ्लावर्स को, सभी चीज़ों को। इसी तरह से हमने जो भी ड्रॉ किया है यहाँ पर पत्तियाँ, फ्लावर, टहनियाँ, उन सबको हम हॉट ग्लू गन से फिल करते हुए जाएंगे। तो ये देखिए ये मेरा पूरा तैयार हो गया है।
अब मैं यहाँ पर लूँगी स्प्रे पेंट। आपके पास यदि स्प्रे पेंट नहीं भी है तब भी आप किसी भी फॉर्म की हेल्प से कोई भी पेंट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और उसके बाद हम एक पेपर कटर की हेल्प से या फिर आप कोई नाइफ़ ले लीजिए, शार्प नाइफ़, उसकी हेल्प से इसके तीनों पीसेस को अलग अलग कर लेंगे। ये देखिए एकदम अलग अलग कर दिया है हमने और इसको भी हमने गोल्ड पेंट किया था, बट अभी हम इस पर हल्का सा ब्लैक टच भी देंगे। तो मैंने थोड़ा सा ब्लैक कलर निकाल लिया है और एक फॉर्म की हेल्प से इसके कुछ कुछ पार्ट्स पर हम हल्का हल्का ब्लैक टच देते हुए इसको पूरा पेंट कर देंगे। एंड इन तीनों को आपस में मिलाने के लिए, इन तीनों पीसेस को आपस में मिलाने के लिए हम एक लंबा कार्डबोर्ड का पीस और लेंगे और इसके पीछे हम पेस्ट करेंगे, जिस पर हम फिर से स्प्रे पेंट यानी गोल्डन कलर का पेंट कर देंगे, जो अलग से नहीं दिखेगा। यदि आपकी बॉल का कलर वाइट है या फिर येलो है तो जो आप इसके पीछे एक स्टेप लगाएंगे उस पर आप वो कलर भी अप्लाई कर सकते हैं, जैसे वाइट या फिर ब्लैक। तो ये देखिए ये हमारा बनकर एकदम रेडी हो चुका है। तो चलिए इसको लगाते हैं दीवार पर। एंड ये लगने के बाद बहुत ही प्यारा लग रहा है।